नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। vision ias की मंथली जून 2022 की करंट अफेयर में आपका स्वागत है। इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्या क्या है, कौन कौन से टॉपिक्स हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो पहली न्यूज़ है हमारी पॉलिटी के रिगार्डिंग, सेक्शन पॉलिटी है। इस पॉलिटी के सेक्शन में कौन कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, क्या क्या है चीज़ें, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले लिखा हुआ है central information commission. Central information commission क्या करता है, जानकारी को recently central information commission that is the C C I C achieved a consistent decline in the pendency of the RTI. देखिए, हमको पता है कि अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप आरटीआई यानी कि पिटीशन का इस्तेमाल कर सकते हैं राइट टू इन्फॉर्मेशन केस के संदर्भ में, ठीक है। सो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, जहाँ से जो सूचना आयोग है, ठीक है, उन्होंने क्या देखा कि जो पेंडेंसी है किसकी, आरटीआई की, उसमें एक शार्प डिक्लाइन हुआ है, ठीक है, तो ये अच्छी बात है। अब आगे बात करें अगर कि जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है ये कैसी बॉडी बॉडी है, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। What is the meaning of statutory body? Statutory body का मतलब होता है, देखिए दो तरह की बॉडी हो सकती है, वैसे तीन तरह की बॉडी हो सकती हैं। पहली हम बात करें स्टैट्यूटरी बॉडी। स्टैट्यूटरी बॉडी कौन सी बॉडी होती है? वो बॉडी जो पार्लियामेंट में किसी एक बिल को पारित करके बनाई गई है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्टैट्यूटरी बॉडी। जैसे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, ये क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। या हमने बात करें कि नेशनल विमेंस कमीशन, ये क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी। तो वो बॉडी जो इन्वायरमेंट, जो पार्लियामेंट में किसी एक एक्ट के तहत बनी हो, उसे स्टैट्यूटरी बॉडी कहते हैं, ठीक है। दूसरी एक बॉडी होती है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। वो बॉडी जिसका प्रावधान या जिसका, जिसके बारे में हमारे संविधान में जिक्र किया गया है, उन्हें हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हैं, ठीक है। जैसे हम बात करें इलेक्शन कमीशन, तो इलेक्शन कमीशन क्या है? इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है ना। upsc कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, क्योंकि इनका जिक्र किया गया है। जैसे इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल तीन सौ चौबीस में इलेक्शन कमीशन का जिक्र किया गया है, ठीक है। तो ये क्या है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। एक और बॉडी होती है जिसे हम लोग एग्जीक्यूटिव बॉडी कहते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो आपका जो नीति आयोग है, ठीक है, तो नीति आयोग ये एग्जीक्यूटिव बॉडी है, क्योंकि ये कोई पार्लियामेंट में बिल पारित करा के नहीं लाया गया है, ना ही इसका कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में जिक्र है, ठीक है। तो जो चीफ जो चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन है वो कैसी बॉडी है, वो स्टैट्यूटरी बॉडी है, constituted with the effect from 2005 under the I T R T I act. आपको पता है कि आरटीआई का जो एक्ट आया था वो 2005 में आया था और उसी के एक्ट के अंतर्गत ही इस बॉडी का फॉर्मेशन किया गया है। पहले एक्ट आता है, देखिए सबसे पहले क्या होता है, पार्लियामेंट में एक बिल आता है और उस बिल से क्या बनता है, उस बिल पर जब प्रेसिडेंट के सिग्नेचर हो जाते हैं तो वो क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है। तो आरटीआई एक्ट 2005 के अंतर्गत हमने सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का फॉर्मेशन किया हुआ था, ठीक है।
The jurisdiction of the commission extended over the all the central public authorities. जो ये सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है इसका जो ज्यूरिसडिक्शन है, ठीक है, यानी कि इसका जो क्षेत्राधिकार है वो जितनी भी सेंट्रल पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं, ठीक है, जो भी गवर्नमेंट की जो बॉडीज़ हैं उन पर रहेगा, ठीक है। प्राइवेट बॉडी पे इसका जो विशेषाधिकार है यानी कि जो ज्यूरिसडिक्शन है वो नहीं रहता। अब आगे बात करें, it depends actually. Next, it's constitute of the chief information commission, यानी कि जो हमारा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर कमीशन है इसमें एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होगा and not more than ten information commissioner, यानी कि टोटल हम कह सकते हैं कि ग्यारह मेंबर होंगे। पहला कौन होगा? चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, और दूसरा क्या होगा? दूसरा आपके दस और इंफॉर्मेशन कमिश्नर होगा। बात समझे नहीं समझे? जैसे अगर मैं इलेक्शन कमीशन की बात करूं तो इलेक्शन कमीशन में क्या होता है? इलेक्शन कमीशन में एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और बाकी के दो अलग इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। वैसे यहाँ पर एक क्या है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है और दस अलग इंफॉर्मेशन कमीशन है। इनका अपॉइंटमेंट कैसे होगा? इनका अपॉइंटमेंट होगा प्रेसिडेंट के थ्रू, ठीक है। प्रेसिडेंट इनका अपॉइंटमेंट करेंगे on the recommendation of the committee consisting of. तो प्रेसिडेंट इनका अपॉइंटमेंट करेंगे। आपको पता है कि प्रेसिडेंट क्या है इंडिया में, अब मैंने बताया था लास्ट वाली वीडियो में, दस, दस सितंबर वाली वीडियो में, कि इंडिया में जो प्रेसिडेंट है वो नॉमिनल हेड है, उसके पास कोई पावर नहीं होती, ठीक है। सिर्फ बिल भेज दिया गया, बिल पे साइन कर दिया और इस तरह की चीज़ें वो करता है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट क्या है कि प्रेसिडेंट जो, जो भी डिसीजन है मानता है, और डिसीजन लिया किसके द्वारा जाता है? Council of minister headed by the prime minister, ठीक है। सो प्राइम मिनिस्टर क्या होते हैं? इसके चेयरपर्सन होते हैं। Leader of opposition in the Lok Sabha, ठीक है। कौन कौन सी कमेटी, इसमें लिखा हुआ है कि इसका जो अपॉइंटमेंट है ये कमेटी करेगी, और उस कमेटी में कौन कौन से लोग होंगे? पहले होंगे प्राइम मिनिस्टर जो कि उसके चेयरपर्सन होंगे उस कमेटी के, leader of opposition in the Lok Sabha जो लीडर ऑफ अपोजिशन है उस वो होंगे, union cabinet minister nominated by the prime minister, जो यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर हैं, ठीक है, वो होंगे। तो इतने लोग होंगे जिससे एक कमेटी बनेगी और वो कमेटी क्या करेगी, वो कमेटी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर को अपॉइंट करेगी, ठीक है, मतलब नॉमिनेट करेगी, और वो सिर्फ अपॉइंटमेंट कौन कराएगा उसका? प्रेसिडेंट कराएंगे। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो है not eligible for the reappointment. कहने का मतलब है कि अगर इसका ए, इनका एक बार अपॉइंटमेंट हो गया तो दोबारा इनको रीअपॉइंट नहीं किया जा सकता, ठीक है। फिर आगे बात करें, आगे क्या लिखा हुआ है कि by the RTI act 2000 amendment act 2019 the rules of the brought the rules brought in thereafter tenure of the commissioner has been cut to the three years. तो क्या कर दिया गया कि जो आरटीआई एक्ट का अमेंडमेंट 2019 में आया था, आपको पता होगा, तो इसके द्वारा क्या किया कि जो टेन्योर था किसका, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का, उसको रिड्यूस करके कितना कर दिया गया, तीन साल कर दिया गया, ठीक है। पहले कितना था फिर, पहले क्या था, पहले ये पाँच साल था। भाई सबसे पहले क्या आया था, आरटीआई एक्ट 2005 आया था, उसके अंदर चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन बना हुआ, ठीक है। तो आरटीआई एक्ट के अंतर्गत चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन बना और उस कमीशन में जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर था उसकी जो टेन्योर था वो पाँच साल का था, और एज जो थी मैक्सिमम कितनी थी, 65 ईयर थी। अब क्या कर दिया उसको, 3 साल कर दिया गया और मैक्सिमम एज कितनी है, 65 है, ठीक है। इन दोनों में से जो भी पहले हो गया, या तो 3 साल पहले कंप्लीट हो जाए या मैक्सिमम एज जो है वो 65 की पहले कंप्लीट हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें, this was done to ensure that the information commissioner can use their powers even with the senior most officers of the administration without any fear of the job. देखिए अगर क्या रहेगा, अगर 5 साल का मान लीजिए उसका टेन्योर हो तो हो सकता है उसको जॉब सिक्योरिटी, जॉब इनसिक्योरिटी भी लगे। इनसिक्योरिटी इन द सेंस कि हो सकता है कि उसको लगे कि 5 साल है तो वो आराम से काम कर रहा है और उसी के अंदर दबाव भी आ जाए किसी और किसी एक ऑफिसर का, तो 3 साल कर दिया गया कि आप बेब-, बे-, बेबाक होके आप अपना काम करें, ठीक है। थोड़ी सी अगर बात करें आरटीआई एक्ट के बारे में तो आपको पता है कि अगर मैं आरटीआई एक्ट 2005 के बारे में बात करूं तो इसके जेनेसिस कैसे हुआ, इसका, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, तो आपको पता है क्या कि 1986 में mister Kulwal versus Jaipur municipal corporation का केस हुआ था, ठीक है। और उस केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, डायरेक्ट किया कि जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है और एक्सप्रेशन जो कि आर्टिकल 19 के अंतर्गत है, implies RTI as without information of the freedom of the speech and expression cannot be fully used by the citizen. देखिए जो आर्टिकल 19 उसमें कितने आर्टिकल, 6 आर्टिकल हैं। सातवां था राइट टू प्रॉपर्टी, वो हमने, अ, बेसिकली, अ, रिमूव कर दिया था उसको, ठीक है, और उसको रख दिया हमने 300 ए के अंतर्गत, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो 6 आर्टिकल लिखे हैं उसमें है क्या, right to freedom of the speech and expression, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या कि इस फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन में हमारा क्या है, इंफॉर्मेशन का भी अधिकार आता है। तो इसी के अंतर्गत हमने आरटीआई का फॉर्मेशन किया under the article 19, that is a fundamental right. आपको पता है फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो इन्फोर्सेबल होते हैं। Fundamental rights are enforceable in the Supreme Court. Supreme Court में फंडामेंटल राइट्स अंडर आर्टिकल 32 के अंतर्गत आप जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, और 226 के अंतर्गत हाई कोर्ट में जा सकते हैं। बट डिफरेंस इतना ही है कि आप हाई कोर्ट में जा सकते हैं फंडामेंटल राइट और लीगल राइट या सिविल राइट दोनों के लिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में आप सिर्फ फंडामेंटल राइट के लिए जा सकते हैं, ठीक है, which is under article 32। और जो आपका फंडामेंटल राइट है वो क्या है, वो आपका इन्फोर्सेबल है, यानी कि आप उसको इन्फोर्स करा सकते हैं, पर directive principle state and policy और फंडामेंटल ड्यूटीज वो इन्फोर्सेबल नहीं है आपकी, ठीक है। अब आरटीआई एक्ट ने क्या किया, आरटीआई एक्ट ने पावर दे दिया सिटीजन को कि आप ट्रांसपेरेंसी को प्रमोट करें और अकाउंटेबिलिटी को चेक करें, कहाँ पर, पब्लिक अथॉरिटीज़ में। आपको पता है, देखिए पब्लिक अथॉरिटीज़ क्या है, पब्लिक जो ऑफिसेज हैं वहाँ पर कोई काम कर रहा है नहीं कर रहा है, या आपने कोई जैसे मान लीजिए कोई ब्रिज बना या कोई केस हुआ तो उस केस में कितना काम हो चुका है, कितना काम पेंडिंग है, कितना पैसा लगा है, इन सब की जो जानकारी है वो एक आम आदमी ले सकता है अंडर दी आरटीआई, ठीक है, आप आरटीआई फाइल कर सकते हैं बिल्कुल नॉमिनल चार्जेस में, कोई चार्जेस नहीं इसके। ठीक है, इससे आप क्या कर सकते हैं, आप पता लगा सकते हैं कि करप्शन हुआ कि नहीं, वहाँ पर काम की प्रोग्रेस क्या है, आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर कर सकते हैं। और बेसिकली ये क्या काम करेगा, देखिए जब आरटीआई एक्ट आया था, देखो गवर्नमेंट डेमोक्रेसी का मतलब क्या है कि power, power on the hand of the people, यानी कि जो ताकत है वो कहाँ पर है, लोगों के हाथ में है। तो जब ताक-, ताकत लोगों के हाथ में है तभी तो ये, ये डेमोक्रेसी का रियल सेंस हुआ, ठीक है ना। तो ये डेमोक्रेसी का रियल सेंस है, यानी कि आरटीआई क्या कर रहा है, आरटीआई हमारा डेमोक्रेसी के रियल सेंस को क्या कर रहा है, बचा रहा है। ठीक है, फिर हम बात करते हैं आरटीआई एक्ट 2005 में क्या है, जो सैलरी है किसकी, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की, और अदर जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं जो कि सेंट्रल लेवल के होंगे वो इक्विवेलेंट होगी किसके, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के और इलेक्शन कमिश्नर के। बात समझे, क्या समझे? मैंने भी बताया क्या कि जो चीफ, जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर, अ, कमीशन है उसमें एक central information chief information commissioner होगा और बाकी के 10 अदर कमिश्नर होंगे। तो इनकी जो सैलरी होगी वो इक्विवेलेंट होगी किसके, देखिए जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उसकी सैलरी इक्विवेलेंट होगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के, और जो अदर 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं उनकी सैलरी इक्विवेलेंट होगी इलेक्शन कमिश्नर के। ठीक है, और ये इलेक्शन कमीशन कैसी बॉडी है, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी अंडर आर्टिकल 324। ठीक है, और हमारे यहाँ पे एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है और दो अदर इंफॉर्मेशन कमिश्नर, दो एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो अदर इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। ठीक है, जो आरटीआई एक्ट 2019 है, remove these provisions and empower the central government. तो क्या किया आरटीआई गवर्नमेंट ने, इसको क्या किया, कुछ चीज़ों को रिमूव कर दिया और एम्पावर कर दिया किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को। आगे बात करते हैं फंक्शंस। फंक्शंस क्या है, देखिए functions of the chief information commissioner. Chief information commission जो है उसके वही पावर्स हैं as are vested in the civil code. ठीक है, while trying to suit under the code of the civil procedure act 1908 in respect of the following matters. आपको पता है क्या कि अगर आपको सिविल मैटर्स में कोई भी इशू है, ठीक है, या सिविल मैटर्स में कोई भी, आ, आपको, आ, कोई भी क्वेरी है या फिर कोई भी प्रोसीजर चलना है, तो वो चलता है under the code of the civil procedure act 1908 के अकॉर्डिंग। ठीक है, अब इसमें करके क्या सकते हैं, इसके फंक्शन कैसे काम करेगा, summoning and enforcing the attendance of the person and compel them to give oral and the written evidence on the oath and to produce the document of things. यानी कि जो कोर्ट है वो क्या कर सकता है, समन कर सकता है। समन का मतलब होता है जब कोर्ट किसी को बुलाता है अपने सामने कि भाई हाजिर होइए, तो वो समन इशू करता है उसके लिए। ठीक है, अभी आपने देखा राहुल गांधी और सोनिया गांधी के लिए भी समन इशू किया गया था इन्फोर्समेंट डायरेक्टर के द्वारा। तो समन कर सकता है किसी भी व्यक्ति को जिसके खिलाफ आरटीआई गई है, या और वो जब आदमी सामने आएगा तो वो अपना जो भी स्टेटमेंट है वो ओरल फॉर्म में, रिटर्न फॉर्म में या कोई एविडेंस है उसके खिलाफ या फिर जैसा भी चीज़ है वो, वो पेश कर सकता है। Requiring the discovery and the inspection of the document, उस डॉक्यूमेंट का इंस्पेक्शन करेगा कौन, central information commission.
और एविडेंस या एफिडेविट को रिसीव करेगा, क्वेश्चन करेगा किससे, पब्लिक अथॉरिटीज़ से, जो पब्लिक अथॉरिटीज़ के पास जो रिकॉर्ड रखे हैं उनको चेक करेगा, ठीक है, कोर्ट की सहायता से कर सकता है। और इशू करेगा क्या, समन करने के लिए किसको, examination of the witness of the document, जो भी डॉक्यूमेंट है, जो विटनेस है उसको क्या करेगा, एग्जामिन करेगा। फिर हम बात करें जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, कमीशन है वो क्या करता है, वो रिसीव करता है, इंक्वायरी करता है जो भी कंप्लेंट ऑफिसर है, who has been refused access to any information. यानी मान लीजिए अगर आपको किसी कोई जानकारी देने से आप पहले सब, सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले आप किसी एक ऑफिस में जाओगे और उस ऑफिस में जाने के बाद क्या करोगे, वहाँ से इन्फॉर्मेशन मांगोगे, तो अगर नहीं मिली तब फिर आप ये आर टी आई फाइल कर सकते हो, ठीक है। फिर who has not been given respond to access to information within the limited time frame, अगर आपको आर टी आई का जो जवाब है एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में नहीं मिल रहा है तो आप, या एक नॉर्मल इन्फॉर्मेशन आपको लिमिटेड टाइम फ्रेम में नहीं मिल रही है तो आप इसके थ्रू जा सकते हैं, ठीक है। Initiative taking to improve the function of the chief information commission, यानी कि कौन कौन से इनिशिएटिव हमने लिए हैं। ऑनलाइन पोर्टल हमने स्टार्ट कर दिया है, चौबीस घंटे चलेगा पोर्टल ये, ठीक है। E filing of the R T I, अब आर टी आई को क्या कर सकते हो, आर टी आई को ई फाइल भी कर सकते हो, ठीक है। During any part of the delay और डे और द नाइट, कैसे भी करके, भाई जब कोई चीज़ ऑनलाइन है तो आप कभी भी करें, चौबीस घंटे में कभी भी करें, कोई दिक्कत नहीं है। ई गवर्नेंस, ये क्या है, जो टेक्नोलॉजी को है हा, को हैरस हार्नेस करने के लिए हमने क्या किया, मोबाइल बेस्ड ई एप्लीकेशंस बना दी हैं, जिससे क्या है आपकी जो इन्फॉर्मेशन लेने की जो जो टाइम फ्रेम होगा, जो लेटेंसी होगी, वो क्या हो जाएगी, वो काफ़ी कम हो जाएगी। Then National Federation of the Information Commission of the India, ये क्या है, ये दो हज़ार नौ में इसका फॉर्मेशन किया गया था, किस लिए, फैसिलिटेट करने के लिए, कोऑर्डिनेट करने के लिए, म्यूचुअल कंसल्टेशन करने के लिए सी आई सी के साथ, यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन के साथ और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन के साथ, ठीक है। यानी कि National Federation of the Information Commission बनाया गया है। फेडरेशन का मतलब ये होता है कि कोऑर्डिनेशन की बात करें, जैसे हम लोग क्या है, हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट है वो क्या है, क्वासी फेडरल है। As well as exchange the information on the laws and their interpretations to the education, research, dismissal of the knowledge leading to the of the admission of the RTI। यानी कि सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन के बीच में जो अच्छे से कोऑर्डिनेशन मेंटेन करना है, इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज करना है, कोई रिसर्च है या कोई नॉलेज है, कोई लीडिंग डॉक्यूमेंट है, उसका एक्सचेंज करना है। फिर उसके बाद जो आरटीआई एक्ट अमेंडमेंट आया दो हज़ार उन्नीस का, जिसमें इवन जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर था उसकी जो एज थी वो पाँच साल से, सॉरी जो, जो, जो टेन्योर था वो पाँच साल से तीन साल कर दिया गया। तो ये भी क्या है, ये भी एक स्ट्रीमलाइनिंग क्या है, ये इशू है, ठीक है। अब आगे बात करें, Issue with the Central Information Commission, तो जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उसके साथ क्या इश्यूज हैं उसके बारे में अगर बात करें तो पुअर रिकॉर्ड मैनेजमेंट। देखिए अभी तक क्या था कि हम लोग अभी बिल्कुल अभी जल्दी ही सब हम लोग ऑनलाइन सब मूव कर रहे हैं, तो अभी जो प्रॉपर रिकॉर्ड है वो मेंटेन नहीं कर पाए। तो रिकॉर्ड क्या है, poor record, ineffective record management system है, ठीक है। Procedure to collect the information from the field officer lead to the delay in the process of the RTI. यानी कि जो ऑनलाइन फील्ड पे, जैसे मान लीजिए आपने कोई जानकारी मांगी तो हो सकता है कि उस पब्लिक डिपार्टमेंट के पास वो जानकारी नहीं हो, तो वो जानकारी जुटाएगा कहीं से, वो इकट्ठा करेगा। तो ये जानकारी इकट्ठा करने पर में क्या होता है, कभी-कभी डिले हो जाता है। तो इस वजह से भी जो इसकी प्रॉपर की जो, जो पूरी प्रोसेस है आरटीआई की वो क्या हो सकती है, लेट हो सकती है। फिर बात करें 38% of the public information officers जो हैं रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम में delays in the processing of the RTI, यानी कि 38% of the public information officers cited the record management system as the reason for the delays in the position of the RTI. 38% जो ऑफिसर्स हैं किसके, पब्लिक इंफॉर्मेशन कमीशन ने, उन्होंने बोला कि इस प्रोसेस की वजह से, कौन सी प्रोसेस, रिकॉर्ड मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा सही से, इसकी वजह से डिले हो रही है आरटीआई के ट्रांसफॉर्मेशन में या अपने जो, जो भी ग्राहक है उसको इंफॉर्मेशन पहुंचाने में। 79% of the public information officer cited that collecting information from the field officer as a cause of the delay. देखिए अभी हमारा जो सिस्टम है आरटीआई का, ये इतना, अ, रॉबस्ट नहीं हुआ है, लोगों को ज़्यादा अवेयर नहीं है, जो फील्ड में ऑफिसर काम कर रहे हैं उनके पास ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है कि कैसे इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करना है, उसको एक्यूमुलेट करना है और फिर उसको आगे ट्रांसफॉर्म करना है, माइग्रेट करना है, ठीक है। तो ये चीज़ें नहीं पता, तो फील्ड में जो ऑफिसर है उसकी डिले की वजह से भी क्या हो रहा है, उसकी डिले की वजह से भी ही हमारा क्या हो रहा है, लेटेंसी बढ़ रही है, ठीक है। पेंडेंसी हमने बताया था कि the pendency is 5 times higher than the cases disposed in the mid April 2022। Mid April 2022 से जो केसेस डिस्पोज्ड हुए हैं उसकी जो पेंडेंसी है क्या 5 टाइम्स क्या है, बढ़ गई है। हमने, हमने अभी देखा कि जो न्यूज़ है वो क्या है, वो रिजॉल्व हो रही है, मतलब जो, जो आपके आरटीआई हैं वो रिजॉल्व हो रही हैं, बट उसके अलावा भी क्या है, उसके अलावा भी कई सारे इश्यूज हो रहे हैं। Then total of 35,849 appeals and the complaints are currently pending. अभी भी इतनी पेंडिंग है जबकि हमने बहुत सारी चीज़ों को रिजॉल्व कर लिया है, ठीक है। फिर जो आरटीआई का जो रूल आया 2019 में, ये क्या कह रहा है कि government, government to decline on the allowances and the services condition, ठीक है। भाई गवर्नमेंट ने डिक्लाइन किया है, गवर्नमेंट ने पहले 5 साल को सर्विस था, अब क्या कर दिया, 3 साल कर दिया है। इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से बाइंडिंग हो जाएगा, increase the government to control on the CII, which would binding thus increasing the government's control on the CII. इससे क्या होगा कि जो गवर्नमेंट का कंट्रोल होगा चीफ इन्फॉर्मेशन कमीशन पे ज़्यादा बढ़ जाएगा। Vacancy, Vacant for the significant period for in the fourth और लास्ट सेवन ईयर्स। जो इसकी जो वैकेंसी है बहुत सारी खाली पड़ी है, यानी कि प्रॉपर क्या है, वर्कफोर्स नहीं है, तो this could also be the reason. ठीक है, ये हम लोग रीज़न ही तो सारे पढ़ रहे हैं, सब क्या पढ़ रहे हैं, इश्यूज क्या हैं इसके साथ। ठीक है, लैक ऑफ ट्रेनिंग, मैंने बताया जो फील्ड ऑफिसर्स हैं उनके पास क्या है, प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है। प्रॉपर ट्रेनिंग ना होने की वजह से क्या हो रहा है कि जो रिक्वायर्ड स्किल से नहीं हो रही है उसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो इन्फॉर्मेशन का ट्रांसमिशन नहीं हो पा रहा है और क्या हो रहा है, डिले हो रहा है आरटीआई के। वे फॉरवर्ड, हम और क्या कर सकते हैं इसके बारे में, देखिए वे फॉरवर्ड क्या है, record management by uploading all the disclosable documents on the department website. आप क्या करें, रिकॉर्ड मैनेजमेंट का, देखिए कि रिकॉर्ड मैनेजमेंट एक ऐसी, एक ऐसा पॉइंट है, एक ऐसा फैक्टर है जिसमें आपने बहुत हमें बहुत फोकस करना है। अगर हम रिकॉर्ड मैनेजमेंट अच्छे से नहीं करेंगे तो क्या होगा, रिकॉर्ड मैनेजमेंट अगर अच्छे से नहीं होगा तो आरटीआई का प्रॉपर ट्रांसमाइग्रेशन नहीं हो पाएगा। तो रिकॉर्ड मैनेजमेंट अगर अच्छे से कर रहे हैं तो ये क्या करेगा, जो बर्डन है किस पे, डिपार्टमेंट पे इंफॉर्मेशन देने का टू द पब्लिक, वो क्या होगा, कम हो जाएगा। और रिकॉर्ड मैनेजमेंट करना कैसे है हमें, ऑनलाइन मोड पे, तभी तो हमने ई गवर्नेंस का सहारा लिया हुआ है, ठीक है, ई आर टी आई का सहारा लिया हुआ है। तो ये ऑनलाइन मैनेजमेंट क्या करेगा, ये हेल्प करेगा, रिड्यूस करेगा जो डॉक्यूमेंट पेपर बर्डन, ठीक है, और पेपर बर्डन में आपको पता है काफ़ी खर्चा भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट, मैंने बताया कि जो फील्ड के ऑफिसर हैं उनको प्रॉपर ट्रेनिंग की भी ज़रूरत है। ट्रेनिंग ना होने की वजह से वो पता नहीं कर पाते हैं कि किस कि कभी कभी वो क्या करते हैं, जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको मिस हैंडल कर देते हैं, मैन हैंडल हो जाती है information. In housing in house training of the P I Os training programs by the expert handling the R T I application and in house manual containing information with regard to the provision of the R T I Act 2005। Manual handling करने से भी दिक्कत है। इंपॉर्टेंट कोर्ट डिसीजन जो आए हैं, increase the efficiency of the, आपने क्या करनी है कि जो पब्लिक ऑफिसेज हैं इंफॉर्मेशन के, वहाँ पर क्या करनी है, आपने इफिशियंसी को इम्प्रूव करना है। अगर स्टाफ कंप्लीट नहीं तो स्टाफ को की देखनी है, उसके बारे में वहाँ पे वैकेंसी को फिल करना है। अवेयरनेस, आपने क्या करना है, देखिए बहुत लोग अपने आरटीआई जानते नहीं है, उनका हक आता है आरटीआई, पहले एक ऐड भी आता था जा, जागो ग्राहक जागो, ठीक है, तो वो जागो ग्राहक जागो क्या बता रहा है कि आपने अगर कोई दिक्कत है या आपको सपोज आपका कंज्यूमर कोर्ट से रिगार्डिंग कोई भी इशू है तो आप उसको रिजॉल्व कर सकते हो, आप कोर्ट जा सकते हो, पर अगर आपको अपने हक के बारे में पता ही नहीं होगा तो आप नहीं जा पाओगे। तो आपने क्या करना है, गवर्नमेंट कर क्या सकती है या क्या कर सकती है कि रेडियो के थ्रू अवेयरनेस फैलाए, टेलीविज़न के थ्रू अवेयरनेस फैलाए, अवेयरनेस फैलाए, प्रिंट मीडिया दे दे, पब्लिकेशन करे, ठीक है ना, of the R T I act 2005 in regional language. आपने क्या करना है कि रीजनल लैंग्वेज में क्या करना है, मुहैया कराना है कि आरटीआई फाइल कैसे करते हैं। कई लोग को लगता होगा कि इतना कठिन होता होगा, कैसे करेंगे, है ना, नहीं ऐसा नहीं होता है। तो ये 2005 के एक्ट में बताया गया हुआ है, ठीक है।
और adding a chapter R T I दो हज़ार पाँच in a school college curriculum. हम क्या और क्या कर सकते हैं कि स्कूल और कॉलेजेस के जो करिकुलम है, जो चैप्टर है, उसमें हम लोग आरटीआई का चैप्टर भी क्या कर सकते हैं, डाल सकते हैं। ये क्या बढ़ाएगा, ये अवेयरनेस बढ़ाएगा अमंग द सिटीजन्स। भाई आज के जो बच्चे हैं, ये जो आज के स्कूल में जाने वाले बच्चे हैं, ये तो कल को जाके हमारे अवेयर सिटीजन्स बनेंगे। तो ये बनेंगे तो कैसे बनेंगे, अगर इनको आरटीआई के बारे में पता होगा। जब तक आपको ये पता ही नहीं है कि आपका हक क्या है तो आप लड़ोगे किसके लिए। आई थिंक मेरी बात समझ गए होगे आप। Quick disposal, there is a need to enhance the number of the information commissioner in the CII in order to quickly dispose the pendency case. हमें क्या करना है, जैसे वही बात बताई मैंने अभी कि वैकेंसी प्रॉपर जो है, वैकेंसी जो है वो बहुत खाली पड़ी है सिग्निफिकेंट पीरियड में, ठीक है। अब जब वैकेंसी खाली पड़ी है यानी कि प्रॉपर जो है वो स्टाफ उनका नहीं है, मैन पावर प्रॉपर नहीं है, मैन पावर ना होने की वजह से क्या है वहाँ पर स्पेस खाली पड़ा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि हमें मैन पावर को बढ़ाना है और बाकी जो पेंडेंसी केसेस हैं, जो इश्यूज़ हैं, ठीक है, उनको रिड्रेसल करना है, उनका रिड्रेसल करना है और उनको रिजॉल्व करना है, ठीक है। सो ये सिर्फ एक न्यूज़ के बारे में हुई। नेक्स्ट न्यूज़ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। छोटी छोटी न्यूज़ हम लोग छोटी छोटी वीडियो को बनाएंगे ताकि क्या होगा कि आप चीज़ों को अच्छे से और जल्दी जल्दी समझ सकें। बहुत लंबा वीडियो रहेगा तो आप थक जाएंगे, ठीक है। छोटी छोटी वीडियो अपलोड होंगी। So like the video and subscribe the channel, share the video too. Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।